हेलो गाइस आपका बहुत-बहुत स्वागत है हम बात करेंगे काडियोलोजी में तो काफी इन पूर्टेंट टॉपिक में हिर्दे की जो एनाटमी उसकी बिशे में बात करेंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं काडियोलोजी में क्या-क्या होता है तो काडियोलोजी में सबसे पहले आप देखेंगे जो है इसमें चार चेंबर होते हैं एक होता है राइट एट्रियम एक राइट एट्रियम होता है एक होता है लेट एट्रियम एक होता है राइट वेंट्रिकल और एक होता है लेट वेंट्रिकल तो गाइस जो ये राइट सा सिस्टोल और डिस्टोल होता है जो हर्ट में सिस्टोल होता है और डाइस्टोल होता है सिस्टोल होने के बाद भी जो जो इसमें चैंबर हैं हर्ट में चार चैंबर होते हैं और चार वालब होते है इसमें इस जो वेंट्रिकल है इसमें सिस्टोल होने के बाद और डाइस्टोल होने के बाद भी कुछ रक्त बचा होता है सिस्टोल होने के हम इसको यमेल में देखते हैं कितना इसका आयतन होता है तो गाइस यहां पर हम इसको अगले स्लाइड में बात करेंगे इसके यमेल के बारे में कितना होता है यह तो गाइस यहां मतलब है उसके हट में कोई दिक्टत होती है सिस्टालह का मतलब सिकुड़नcture ॢडिस्टूलह मतलब फैलना हिरते एक बार सिकुड़क और पाद के बाद भी पचास एमेल का जो रग्त है इसके चैंभर में बचता है है सट्रोक करता ऊसकी नार्मल वैलू है 70 ml जो एक बार मी जो एक बार में एक बीट में भी बीट करता है एक बार बीट किया 70 ml झूझे वैंद देता है उसके बार जो एज्रेक्शन फ्रेक्शन है जो परेक्शन है वो जो होता है वो 60% होता है यह नार्मल होता है अगर किसी में 60% से थोड़ा कम हो गया है या जादा हो गया है तो इसका मतलब है उसके सरीर में कम या जादा का मतलब होता है कोई प्राब्लम है और गाइस जो काडियक आउटपुट होता है यानि काडियक जो हिर्दे आउटपुट जो हो देता है वो पांच लीटर 40 ml होता है यानि कि 50-40 ml पर मिनट एक मिनट में 5040 ml वो आउटपुट देता है तो गाइस यहां पे हें दाइस्टोलिक वैलूम है वह 120 ml होता है यानि कि डाइस्टोल के बाद 120 ml और सिस्टोलelse के खत्म होने Python होने पर 50 ml यह होता है यह लेट और राइट वेंटरिकल के पंप पर होता है और गाइस जो इस्ट्रोग वैलूम होता है 70 यानि कि 70 एन एक बार में इस्टूक करता ये खून वो रखत होता है यह वो होन जो वेंटरिकल की जरीए पमप किये जाते हैं ं कि तो गई इसमें हम देखेंगे इसमें है कि इसमें जो है वह इस ट्रूक वैलूम निकालते में जो इस्टूक ही ड़ा हो रहा है वो एंड डायस्टोरिक वैल्व म से यानी कि जो घुटा-लियू-टोरो के खतम होने पर जो कून बचता उसकीमात्रा 170 होती है और सिर च्टोर्रों के समाप्त?" होने पर जो खून बचता है चांब。 वह होता है सिस्तोल के अंत में कितना अते हैं आते हैं हम के जो इसको अगर निकालना है तो से ऊसको चरन कर दिया जाता है तो नारमल यम्हों होता है और नर्मल एन। गोयलूं एक्सों एक्सों बीस होता अगर किसी फ्रीमा प्रॉटोभ में महीं कराई है प्रसूद इसका मतलब होता है कि बलड एक शुंट है वह इतना बलड इस इस मतलब इसट्रॉब कर羅 में नुकालते हैं काडियक कितना ओट पूट देता है जो काडियक आउट पूट देता है या वोटा में ब्लड भेशता है उसमें इस्ट्रोक वैलूम और हट रेट से गुड़ा कर देते हैं उसको मल्टिप्लाइ करते हैं और हर ब्यक्ति में मतलब की जैसे की इसका जो नार्मल वैलू स्ट्रो रख दिया जाता है और इसका जो वैलू है यह और ज्यादा आ जाएगा मगर यहां पर क्या है अगर हम नार्मल देखें काडियक कितना होता है तो सिस्टोलिक इस्ट्रोक वैलूम इंटू हर्ट रेड यानि कि 70 इंटू 72 यह नार्मल होता है यह आज आएगा पांच लीटर 40 ml यानि कि इसको लीटर में देखेंगे तो 5 लीटर 40 ml पर मीनट की हिसाब से हिर्दे जो है इस ट्रोक करता है तो यह गाईस हो गई नार्मल जो चीजें होती है और इसके अलामा अगर यह वैलू आगे पीछे होती तो हिर्दे उसमें हिर्दे में दिक्कत होती हिर्दे के चैंबर बें दिक्कत होती है थैंक यू दोस्तों